Studyiq Bank and SSC शुरुआत से सफलता तक।
Hello everyone, welcome to studyiq Bank and SSC। इस चैनल पर आप सभी के लिए गवर्नमेंट योजना और स्कीम की एक सीरीज हम लोगों ने स्टार्ट की हुई है और उसी सीरीज के अंदर आज हम लोग बात करने वाले हैं प्रधानमंत्री सूर्योदय योजना के बारे में। प्रधानमंत्री सूर्योदय योजना से जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हो सकते हैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से हम कवर करने की कोशिश करेंगे। पहला, इसको कब अनाउंस किया गया, किसने अनाउंस किया, इसके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, इसके ऑब्जेक्टिव क्या है और इसमें क्या फायदा लोगों को मिलने वाला है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा आज का सेशन जो कि बात करने वाला है प्रधानमंत्री सूर्योदय योजना के बारे में। ऑलराइट, शुरुआत करते हैं। प्रधान प्राइम मिनिस्टर श्री नरेंद्र मोदी हैज अनाउंस प्रधानमंत्री सूर्योदय योजना। तो ये हमारे भारत के प्रधानमंत्री जी के द्वारा अनाउंस की गई थी। कब की गई? अयोध्या के जस्ट इवेंट के जस्ट आफ्टर ही इस स्कीम को अनाउंस कर दिया गया था। 2024 की हम बात कर रहे हैं। बात करते हैं कि इस स्कीम में होगा क्या। इस स्कीम के तहत वन करोड़, एक करोड़ हाउस होल्ड पर क्या किया जाएगा, सोलर रूफटॉप प्रोवाइड किए जाएंगे। उसके बाद हम इस स्कीम के एम की बात कर रहे हैं कि इस स्कीम का एम क्या है। इस स्कीम का ये है कि आम जनता का जो बिजली का बिल बहुत ज़्यादा आता है उसको रिड्यूस करना, उसकी कॉस्टिंग कम करना इसका एम है। अब ये कॉस्टिंग कम कैसे होगी? क्या यहाँ पर कोई सब्सिडी प्रोवाइड की जा रही है? बिल्कुल नहीं। यहाँ पे क्या किया जा रहा है, घरों के ऊपर सोलर रूफटॉप पैनल्स लगाए जाएंगे और उनको घर के मेन पावर स्विच से, मेन पावर सप्लाई से कनेक्ट किया जाएगा, जिससे कि इलेक्ट्रिसिटी कॉस्ट कम हो जाएगा। बात करते हैं scheme aim to reduce the electricity bill of the poor and the middle class along with making India self reliant in the energy sector. यहाँ पे कॉस्ट का कॉस्ट तो रिड्यूस होगा ही बिजली के बिल का, दूसरा यहाँ पे इंडिया को सेल्फ रिलायंट यानी कि आत्मनिर्भर बनाया जाएगा किस सेक्टर में, एनर्जी के सेक्टर में। आगे चलते हैं, बात करते हैं इसकी मिनिस्ट्री कौन सी है, ये भी हम बात करते हैं। तो इसके लिए जो मिनिस्ट्री आएगी वो है ministry of new and renewable energy. बात करेंगे, ये एक सेंट्रल गवर्नमेंट की स्कीम है, यानी कि इसको जो स्पॉन्सर किया जाएगा बाय द सेंट्रल गवर्नमेंट ही किया जाएगा। बात कर रहा है these rooftop solar panels are photovoltaic. तो ये जो रूफटॉप सोलर पैनल्स होंगे जो घरों पर लगाए जाएंगे, एक करोड़ घरों पर जो ये लगाए जाएंगे, ये फोटोवोल्टिक होने वाले हैं, जिनको मेन पावर सप्लाई यूनिट से कनेक्ट किया जाएगा। इससे क्या होगा, जो कंजप्शन है, ग्रिड कनेक्टेड जो इलेक्ट्रिसिटी का जो कंजप्शन है वो कम हो जाएगा और इस तरीके से इलेक्ट्रिसिटी कॉस्ट जो है वो यहाँ पर सेव की जा सकती है। अब हम बात कर लेते हैं इसके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में, देख लेते हैं कि कौन-कौन इस स्कीम का फायदा उठा सकते हैं। तो सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पे बोला है कि पहले तो परमानेंट सिटीजन ऑफ इंडिया होना चाहिए। दूसरा यहाँ पे एनुअल इनकम जो है एक तरीके से बैरियर रखा गया है कि यहाँ पे जो एप्लीकेंट्स हैं उनकी annual income should not exceed 1 और 1.5 लाख से ज्यादा की एनुअल इनकम नहीं होनी चाहिए। वही लोग इस योजना के लिए, इस सोलर रूफटॉप पैनल्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं। One must have all the original documents, ये भी एक इंपॉर्टेंट यहाँ पे क्राइटेरिया रखा गया है। और दूसरा, गवर्नमेंट एम्प्लॉयज को इसका फायदा नहीं मिलने वाला।
आगे चलते हैं। So this is all about our today's session, जिसके अंदर हम लोगों ने बात की प्रधानमंत्री सूर्योदय योजना के बारे में। अगर ये सेशन आपको अच्छा लगा है तो अभी के अभी लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए studyiq Bank and SSC को। Bye bye, take care.
Study IQ bank and SSC, शुरुआत से सफलता तक।